नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। दोस्तों, आज एक मेल हथेली है हमारे सामने और आप देख रहे हैं हथेली का आकार एकदम चौकोर किस्म का है। बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा परिश्रम करते हैं और कर्म में विश्वास करने वाला व्यक्तित्व आपका है। मेहनत करने से पीछे नहीं हटते हैं, चाहे अपना तन मन सब कुछ लगा लेते हैं। भरपूर मेहनत, योद्धा किस्म का हथेली। लेकिन यहाँ पे देखिएगा, जो शनि ग्रह है उसमें जो फिंगर है कहीं ना कहीं पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी जो है रिंग फिंगर की तरफ। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर ही सफलता की प्राप्ति होती है। कोई भी चीज़ सहजता से, सरलता से नहीं मिल पाती है। कम मेहनत में किसी भी चीज़ में सफलता नहीं मिलती है। निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा मेहनत करने पे, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पे ही सफलता की प्राप्ति होती है। क्यों? क्योंकि शनि के जो प्राकृतिक नेगेटिव गुण हैं वो कहीं ना कहीं आपके अंदर विद्यमान है। शनि के कारण भाग्य का जो पूरा सहयोग, जो पूरा साथ मिलना चाहिए था, वो थोड़ा विलंब में मिलता है। मिलता तो है साथ, ऐसा नहीं है कि साथ नहीं मिलता है, साथ मिलता है, लेकिन थोड़ा सा विलंब हो जाता है और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ता है। ये आपकी हथेली यहाँ पे बता रही है। लेकिन हथेली में एक अत्यंत श्रेष्ठ चीज देखने को मिल रही है। यहाँ पे आप देखेंगे आपका जो अंगूठा है इस तरह का, इसमें निश्चित रूप से कट उभर कर आ रहे हैं और आपका यहाँ पे एक रेखा और इस रेखा से जो है मस्तिष्क रेखा पे और यहाँ पे राहु के क्षेत्र पर एक त्रिकोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्या बता रहा है देखिएगा, आने वाले छप्पनवें वर्ष से अचानक जीवन में तरक्की मिलती हुई दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं अचानक जीवन में छप्पनवें वर्ष से तरक्की मिलेगी। ये दोनों योग अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहे हैं, क्योंकि राहु उत्तम भाव में आ रहा है और जो शुक्र का प्रभाव है वो धन भाग में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है जीवन काल के छप्पनवें वर्ष से।
अब छप्पनवें वर्ष ज़रूरी नहीं छप्पनवें वर्ष से होगा, छप्पनवा वर्ष खत्म होने के बाद ये चीज होगी। निश्चित रूप से छप्पनवें वर्ष के बाद से ग्रह अपने स्थान में आ रहा, जहाँ शुक्र जो है आपका धन भाग में विद्यमान हो रहा है, वहीं राहु आपका उत्तम भाग में आ रहा है। इसका प्रभाव जो है धन दृष्टि पे पड़ रही है अच्छे भाव में। तो जीवन में अचानक ये तरीके को दिखा रहा है, जहाँ धन में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है, वहीं प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। मान सम्मान सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। कहीं ना कहीं निर्धनता आपके जीवन से निकलती हुई दिखाई दे रही है। गरीब जो व्यक्तित्व कहीं ना कहीं चल रहा है, थोड़ा सा वो निकल जाएगा। लेकिन उसके बाद राहु चुपके से पीछे से ईगो प्रॉब्लम भी दे देगा, अपनी बुद्धि चातुर्य, अपनी समझदारी के बल पर। इससे आपको संभल कर चलना चाहिए। ले क्योंकि साथ साथ में जो है शुक्र और बृहस्पति, इनका प्रभाव भी पुष्ट अवस्था में आता हुआ दिखाई दे रहा है छप्पनवें वर्ष के बाद। तो इसमें धार्मिकता भी बहुत ज़्यादा आ जाएगी। धर्म कर्म के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। दान और पुण्य से संबंधित चीजों में ये अच्छा दिखाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। धन के लिए आपका अंगूठा छप्पनवें वर्ष के बाद से अच्छा कहलाएगा। व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं आप नौकरी भी करेंगे, लेकिन व्यवसाय की तरफ जो है आपका रुझान होगा और आप छप्पनवें वर्ष के बाद कहीं ना कहीं व्यवसाय में संलिप्त हो जाएँगे और व्यवसाय में आपको विशेष सफलता मिलेगी, ये निश्चित है। अब देखिएगा, कभी देखना आप ध्यान से उन व्यक्तियों के हथेली में जिनको मिला है, एक चीज देखना, जब ये रेखा इस तरह से जाती है और मस्तिष्क रेखा पे एकाएक मिल जाती है और यहीं से एक ब्रांच निकल करके मस्तिष्क रेखा पे मिल जाती है और यहाँ पे एक त्रिकोण बनता है। ऐसे लोगों को अपने घर का सुख निश्चित ही जीवन काल में मिलता है। ये गारंटी देता है कि आपको आने वाले समय में अपने घर का सुख मिलेगा, लेकिन उसकी ज़्यादातर जो योग बन रहे हैं वो साठवें वर्ष में बन रहे हैं। अपने घर के जो प्रबल योग बन रहे हैं, हाँ उसका असर पहले भी पड़ सकता है, बन सकता है, कोई दो राय नहीं है, लेकिन जो प्रबल योग है, जो हथेली के अनुसार योग है, वो साठवें वर्ष में है। अत्यंत सुंदर योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आने वाले समय में चीजें बेहतर हैं, लेकिन क्या करना चाहिए, थोड़ा एक दो चीजों से संभल कर चलना चाहिए। एक तो अंगूठे के अनुसार जल्दबाजी में फैसला नहीं लेना है, जल्दबाजी में फैसला नहीं लेना है। अगर जल्दबाजी में फैसला लेते हैं तो योग भंग हो जाएगा। कहीं ना कहीं आप जो है जो निर्णय होगा वो निर्णय गलत हो सकता है, इसीलिए जल्दबाजी से बचना है, सबसे पहला ध्यान रखना है। अब दूसरा ध्यान रखना है कि कहीं ना कहीं भावनाओं की वशीभूत होकर निर्णय नहीं लेना है, वो निर्णय गलत हो सकता है और स्वयं के विकास को, स्वयं की प्रोग्रेस को, स्वयं के डेवलपमेंट को आप बाधित कर सकते हैं और फिर उस डेवलपमेंट को पाना मुश्किल हो सकता है। तीसरी बात, अभी जिस तरह से आपकी करियर और धन की रेखा है, केवल आभास हो रहा है कि ये इस प्रकार से जारी है, लेकिन पूरी कहीं नहीं जा रही है। ये ये बता रही है कि एक तो ऐसी स्थिति में कार्यों में विलंब होते हैं, दूसरी ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी कहीं ना कहीं अस्थायित्व नहीं आता है, चाहे वो नौकरी में हो, चाहे वो धन में हो। मनी अस्थायित्व को ये ख़त्म करती है। कई बार काम बनते बनते रुक जाते हैं, बड़े काम हाथ में आते हैं लेकिन हाथ से फिसल जाते हैं। कहीं ना कहीं पैसों के मामले में थोड़ा परेशानी वाली बात होती है, चाहे कितना भी पैसा आ जाए, लेकिन पूरा नहीं हो पाता है। एक संतुष्टि जो होनी चाहिए जीवन में वो नहीं होती। उसके लिए क्या करना चाहिए? करियर और धन की रेखा पे सबसे पहले ध्यान देना है। बाकी चीज़ों पे आप ध्यान दो न दो, लेकिन आपकी हथेली के अनुसार आपको सिर्फ और सिर्फ विधि पूर्वक, जो वास्तव में विधि होती है इस रेखा की, रात्रि की पूजा होती है बारह बजे से पहले, इसमें योग ध्यान क्रियाएं नहीं है। आपका जो तत्व है उसके अनुसार योग ध्यान क्रिया करेंगे तो और भी उत्तम रहेगा, लेकिन शाम के समय, रात्रि के समय, नहीं तो योग ध्यान क्रिया सुबह का समय होता है, ब्रह्म मुहूर्त होता है या सूर्योदय के समय का होता है, लेकिन आपके तत्व के अनुसार शाम का समय, रात्रि बारह बजे से पहले आपको लक्ष्मी की पूजा करनी जो विधि में दूँगा, और उससे दो मिनट का योग ध्यान क्रिया करनी है। यकीन मानिएगा, जीवन में करियर के मामले में, धन के मामले में अस्थायित्व आ जाएगा। ये नहीं कहूँगा खरबपति बनेंगे, अरबपति बनेंगे, लेकिन इतना अस्थायित्व जरूर आ जाएगा कि परेशान करने वाली चीजें नहीं होंगी, जीवन कहीं ना कहीं सहजता से चलने बैठ जाएगा। और जो बेसिक चीजें हैं जो अब तक प्राप्त नहीं हुई है, उन बेसिक चीजों की पूर्ति हो जाएगी।
बाकी तो मनुष्य का जीवन है, कठिनाइयों से भी गुजरता है, संघर्ष से भी गुजरता है, अभाव से भी गुजरता है, तकलीफों से भी गुजरता है। अगर इनसे नहीं गुजरेगा तो पता कैसे चलेगा कि सुख क्या है। जब इन चीज़ों से व्यक्ति गुजरता है और बाद में उसको सुख प्राप्त होती है तभी उसकी अनुभूति वो कर पाता है। तो ये हर व्यक्ति के जीवन में चला आ रहा है। इसलिए मनोबल को ठीक रख के एक सही दिशा की तरफ काम करके और जो पूजा आपके तत्व आपके लिए बता रहे हैं, जो क्रिया आपका तत्व आपके लिए बता रहा है, वो अगर करें तो निश्चित ही जीवन बदलने में आपको सहायता मिलेगी बहुत सुंदर तरीके से। अब यहाँ पे आपकी हथेली में देखें, यहाँ पे एक रेखा यूँ जारी है, एक रेखा यूँ जारी है और इस रेखा पे एक बहुत बड़ा ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, चाहे कैसा भी हो। लेकिन ओल्ड एज में जब थोड़ा सा कमाने के लिए व्यक्ति जो है बिल्कुल वो हो जाता है, नहीं कर पाता है चीज़ों, धन कमाने की तरफ कितना भी करे लेकिन नहीं कर पाता है, तो उस समय अपनी ही कमाए हुए, अपने ही इन्वेस्ट किए हुए पैसों से अचानक बहुत बड़ा धन लाभ की प्राप्ति आपको होगी। बुढ़ापे काल में जो बुढ़ापा है, धन के मामले में संघर्ष नहीं रहेगा, कहीं ना कहीं एक संतोषपूर्ण जीवन बना रहेगा। इस बात की ओर ये चीज जो है आपको दिखाती हुई नजर आ रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, प्रथम रेखा, कंकण की प्रथम रेखा स्वास्थ्य रेखा है। ये रेखा आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के बारे में, आपकी तंदुरुस्ती के बारे में बताती हुई दिखाई दे रही है। जैसे जैसे ये स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, वैसे वैसे स्वास्थ्य के मामले में, आरोग्य के मामले में, तंदुरुस्ती के मामले में आप सौभाग्यशाली होते जाएंगे। लेकिन ये धूमिल होती जाएगी तो स्वास्थ्य के मामले में प्रभाव पड़ेगा। अभी ये मिली जुली है, मानी मौसमी बीमारियां जल्दी से पकड़ सकती हैं, या जो है कभी-कभी थकान की वजह से, परिश्रम ज़्यादा करने की वजह से स्वास्थ्य में हल्का सा प्रभाव पड़ सकता है। इस चीज़ की ओर ये संकेत कर रही है। लेकिन जैसे जैसे बलवती होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, वैसे वैसे तंदुरुस्ती के बारे में, आरोग्य के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में आप लक्की होते जाएंगे। दूसरी रेखा आपकी ये है, ये है संपत्ति की रेखा। ये रेखा बहुत सुंदर है आपके हाथ में, ये धन रेखा है आपके हाथ में। ये बता रही है कि आने वाले समय में कहीं ना कहीं धन के मामले में अस्थायित्व आता हुआ दिखाई दे रहा है।
अब यहाँ पे देखिएगा, ये तीसरी लाइन लाइन जो आ रही है, ये पुष्ट नहीं हुई है, केवल आभास हो रहा है, उदयमान रेखा है, आभास हो रहा है कि ये रेखा उदयमान होगी। अब ये रेखा उदयमान न तो किसी क्रिया द्वारा होती है, ये रेखा होती है आपके अपने इष्ट देव के प्रति कितना समर्पण है। जितना आप समर्पण रहेंगे, जितना उनको चरण पकड़ लेंगे, वो इस रेखा को पुष्ट करेंगे। आपका समर्पण अपने इष्ट देव के प्रति इस रेखा को बलवती बनाएगा। ये रेखा है सुख की रेखा। अभी केवल आभास हो रहा है कि सुख आने वाला है, सुख आपके जीवन में दस्तक देने वाला है, लेकिन उस रूप में नहीं मिल पा रहा है जिस रूप में मिलना चाहिए। लेकिन उदयमान स्थिति में है तो कहीं ना कहीं जो है दस्तक दे रहा है, आपकी कुंडी खटखटा रहा है दरवाजे की कि खोलो मैं अंदर आ रहा हूं। अपने इष्ट देव के प्रति समर्पण करो, उनके चरण पकड़ लो, बस ये तुरंत अंदर प्रवेश हो जाएंगे। और जब ये रेखा बलवती हो जाएगी, आपको स्वास्थ्य का, धन का, अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख ये प्रदान करेगी, सुख मिलेगा निश्चित रूप से। और ये रेखाएं बता रही हैं कि कहीं न कहीं आपने चाहे आंशिक रूप में किए हैं, लेकिन पूर्व जन्म में उच्च कर्म जरूर किए हैं, और उन उच्च कर्मों की वजह से जो आपके जीवन में नॉलेज आपको प्राप्त हुआ है, जो आपके जीवन में विद्या आपको प्राप्त हुई है, वो ठीक ठाक हुई है। धन के मामले में जो प्राप्त होगा वो जो है एक सुकून देने वाला होगा। ये इस चीज को बता रही है। और इस जन्म में भी जो आप कर्म करेंगे, कहीं ना कहीं वो कर्म बेहतरीन करेंगे, उसकी वजह से एक सिद्ध पुरुष की तरह हो सकता है परिनिर्माण की प्राप्ति की तरफ भी आप बढ़ जाएं। इस तरह से भी आपकी हथेली आपको जो है यहाँ पे बता रही है। अब एक चिन्ह इस तरह से जो है आभास हो रहा है केतु के क्षेत्र पे मत्स्य का चिन्ह उदयमान स्थिति में है, पूरा नहीं बना है, ध्यान रखें, केवल उदयमान स्थिति में है। ये बता रहा है कि जो धार्मिक प्रवृत्ति है वो तो आपके अंदर नेचुरल तरीके से है, प्राकृतिक तरीके से अपने पूर्वजों से गुण आपके अंदर आए हुए हैं और ये हमेशा रहेंगे और वंशानुगत चलेंगे। मानी आप अपने आगे वाली पीढ़ी को भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ धार्मिकता जरूर देंगे। दूसरी बात ये बता रही है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी सुख आपको मिलेगा, सुख के साथ साथ जो है अध्यात्म में काफी तरक्की होती हुई दिखाई दे रही है और इसकी दृष्टि पड़ रही है, ये दृष्टिगोचर हो रहा है बुध की तरफ। बुध आपका व्यक्तित्व है, बुध आपकी वाणी है, बुध पैकेजिंग का मालिक है, बुध वाणी है, बुध आपका त्वचा है, शरीर, और बुध व्यापार है। जब ये बुध की तरफ दृष्टिगोचर होता है तो ये बताता है कि आने वाले समय में कहीं ना कहीं व्यापार की तरफ जाएंगे या कुछ बहुत ज़्यादा गुण आपके अंदर व्यापार के आने वाले हैं। इस तरह से ये बताती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर हम चले, आपकी गुरु की जो उंगली है ये पूरी तरह से झुकी हुई दिखाई दे रही है, कर्व ले रही है ना, पूरी तरह झुक रही है मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बृहस्पति जी के कारण आपके जीवन में है, बहुत अच्छी धार्मिक भावनाएं आपके अंदर है। ईश्वर में पूर्ण विश्वास आपका है, परोपकार की भावना भी आपके अंदर है, दयालुता भी आपके अंदर यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है। हाँ, शनि के बारे में हमने बता दिया है, लेकिन सूर्य की उंगली पूरी तरह से शनि की तरफ झुकी हुई दिखाई दे रही है। इस तरफ इसका झुकाव बता रहा है कि वर्तमान में यश पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा और इस जंजाल से उभरने की इच्छा भी आपके अंदर तीव्र गति से जन्म ले रही है। यहाँ पे अगर देखें तो आपकी सूर्य की उंगली बृहस्पति की उंगली से बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। ये अत्यंत श्रेष्ठ है। कहीं ना कहीं जीवन में हिम्मती स्वभाव है, इसी की वजह से आप अपने जीवन में लगातार चलते आए हैं। नहीं तो जितनी कठिनाइयां शनि ने दी है, जैसा जीवन शनि मोड़ रहा है उस हिसाब से जो है जीवन जीना बड़ा कठिन हो जाता है। लेकिन सूर्य ने आपका सपोर्ट किया है, सूर्य ने आपके अंदर जो है एक हिम्मती स्वभाव पैदा किया है और एक रिस्क लेने की क्षमता, एक जोखिम उठाने की क्षमता आपके अंदर दे रखी है। गिरकर फिर से संभलने की क्षमता सूर्य के कारण है। और सूर्य इस रूप में है कि आप लक्ष्मी की पूजा अगर कर सकते हैं तो निश्चित रूप से अपने जीवन काल में यश की प्राप्ति होगी, आप यशस्वी होंगे, समाज में बिल्कुल मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले व्यक्ति होंगे, सफलता की प्राप्ति करेंगे, सफल होंगे। यहाँ पे जो है आपका सूर्य आने वाले समय की ओर इशारा कर रहा है।
यहाँ पे सबसे छोटी उंगली देखिए पूरी तरह से झुकी हुई है, कर्व ले रही है ना, आप खुद देख लीजिएगा। और ये किसकी तरफ कर्व ले रही है? सूर्य की उंगली की तरफ। जाहिर सी बात है भाई, ये उंगली जो है इसकी तरफ थोड़ी कर्व लेगी, सूर्य की तरफ ही तो झुकेगी, सूर्य की उंगली के बगल में है। लेकिन इसका झुकाव बताता है कि धन कमाने की ललक आपके अंदर जो बनी हुई है, जो पैसा कमाने की ललक है, वो बुध के कारण है, सूर्य की तरफ दृष्टिगत होने के कारण। लेकिन ये कहीं ना कहीं पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है, यहां तक थोड़ा सा नाखून बढ़ाना है। हल्का मनी मैनेजमेंट में कमी को ये दर्शा रहा है, लेकिन आगे ये कमी नहीं रहेगी क्योंकि यहाँ पे एक मनी ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, राहु पे त्रिकोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो मनी मैनेजमेंट की कमी नहीं रहेगी आने वाले समय में। कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ा सा कमी, लेकिन अंगूठा इस कमी को पूरा कर लेगा। ये वाला भाग कहीं ना कहीं कहाँ पे बोलना है, कहाँ पे चुप रहना है, ये चीज़ आपके अंदर अच्छी खासी रहेगी। कागजों के रख रखाव में कमी, इसको जो है इसका जो चिपक रही है ये चीज़ पूरा करेगी, तो कमी नहीं रहेगी। थोड़ा हल्का सभी चीज़ों में रहती है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। लेकिन वर्तमान में थोड़ा सा एक नेगेटिव चीज़ भी है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे ये उंगली पूरी झुक रखी है, ये उंगली पूरी झुक रखी है, ये पूरी झुक रखी है, सभी उंगलियों का झुकाव कहीं ना कहीं मिडिल फिंगर की तरफ है। देखिएगा, जब बृहस्पति से शासित उंगली शनि की तरफ झुके, सूर्य से शासित उंगली शनि की तरफ झुके, बुध से शासित उंगली सूर्य की तरफ झुके, तो इसका मतलब होता है शनि के नेगेटिव गुणों में ये वृद्धि कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है या जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी आने लगती है जब ऐसी स्थिति होती है तो, और कहीं ना कहीं इसका प्रभाव जीवन पर पड़ता ही पड़ता है, निश्चित तौर पे पड़ता है। अब थोड़ा देखिएगा, आपकी जो है ये रेखा है, लेकिन पूरी बृहस्पति पे नहीं पहुंच रही है, बृहस्पति को टच कर रही है। सुबह उठते ही तीन चीजों पर ध्यान जाएगा। सबसे पहले पैसों पे जाएगा, उठते ही पैसों का अरेंजमेंट कैसे किया जाए, पैसों का मैनेजमेंट कैसे किया जाए, क्या ऐसा किया जाए जिससे जीवन में धन अच्छा खासा मात्रा में आए और मैं उन इच्छाओं की, उन ज़रूरतों की पूर्ति कर सकूं।
दूसरी फ़िज़िकल बॉडी की तरफ़ ध्यान जाएगा, अपने को मेंटेन कैसे रखा जाए, क्योंकि समय की रिक्वायरमेंट है, ज़रूरी है आपके लिए। अपने को सज संवर कर कैसे रखा जाए, अपने को मेंटेन कैसा रखा जाए, अपनी पर्सनैलिटी पर कैसा ध्यान दिया जाए, इसको जो है डेवलप कैसे किया जाए। और तीसरी बात, कहीं ना कहीं कामुकता पर भी ध्यान जाएगा उठते ही इन तीन चीज़ों की, और ये बता रहा है कि ध्यान जाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा। मस्तिष्क रेखा अत्यंत श्रेष्ठ है, लेकिन थोड़ा धूमिल हो रही है। धूमिल जैसे जैसे ये होती है, कहीं ना कहीं उलझन को जन्म देती है। जब व्यक्ति ऐसा काम करता है ना जिसमें बहुत भागा दौड़ी हो, जिसमें जो है दिमाग का कचूमर बन जाए, इस प्रकार का काम हो, तो तब मस्तिष्क रेखा थोड़ा धूमिल पड़ने बैठ जाती है। लेकिन रेखा एकदम सीध में है और नीचे मंगल क्षेत्र तक पहुँच रही है। चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है, मंगल का प्रभाव पड़ रहा है। जहाँ कल्पना शक्ति बहुत अच्छी है, जहाँ सोचने की शक्ति गजब की है, वहीं मंगल के कारण दिमाग में ऊर्जा है, पराक्रम भी है, ठीक है ना, निर्णय लेने की क्षमता, कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा है, बौद्धिक स्तर अति उत्तम है, विवेकपूर्ण व्यक्तित्व है। अपने विवेक से हर समय आप सकारात्मक सोचने की कोशिश करते हैं, जीवन काल के लिए बेहतरीन से बेहतरीन योजना बनाते हैं। अभी भले ही वो पूरी तरह से धरातल पे नहीं उभर पा रही है, लेकिन बनाते हैं और इसका आपको आने वाले समय में रिजल्ट मिलेगा। इस चीज़ को ये दिखा रहा है। जीवन की रेखा सीधा चंद्रमा की ओर, ये गलत है, ये पूर्णतः गलत है। जीवन की रेखा ऐसी हो तो एक तो व्यक्ति अपने जन्म स्थान में उन्नति नहीं कर पाता है, जन्म स्थान से दूर ही ऐसे व्यक्ति उन्नति करते हैं। दूसरी बात, ऐसे लोग निरंतर आगे बढ़ने की भरसक कोशिश करते हैं और बढ़ते भी हैं अपने पराक्रम से, अपने जो है मेहनत से, लेकिन साथ साथ में उतार चढ़ाव और संघर्ष भी चलता रहता है। कई बार ऐसी स्थिति में चंद्रमा का ज़्यादा प्रभाव पड़ने के कारण अस्थिरता का सामना भी व्यक्ति को करना पड़ता है। जीवन पे सीधा अगर चंद्रमा का प्रभाव पड़े तो थोड़ा सा जो है अस्थिरता कई बार ये प्राप्त करता है, माने अस्थायित्व आने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। इस चीज़ की ओर ये दिखाता है। हाँ, जीवन का जो अंतिम सत्य है, जिस सत्य को लेके मनुष्य इस योनि में प्राप्त हुआ है, वो है मुक्ति। ये जरूर एक सिद्ध पुरुष की तरह, एक बहुत बड़े पहुँचे हुए महात्माओं की तरह, एक महापुरुषों की तरह जो है व्यक्ति को मुक्ति की ओर जरूर ले जाती है।
ये ईश्वरीय तत्व बहुत कम लोगों के अंदर समाहित होता है और ये आपके अंदर है। ये सबसे बड़ी बात है जीवन में। आपके जो भी जन्म हुए उनमें सबसे उत्तम बात इस जन्म की ये है। इसकी और इसके बारे में हमने बता दिया है। अब देखिएगा, आप देखेंगे कि आपका जो ये भाग है कहीं ना कहीं जो है नीचे की तरफ खिसक रहा है। बृहस्पति जो है कहीं ना कहीं नीचे की तरफ खिसक रहे हैं, देख रहे हैं, ज़्यादातर इनका झुकाव है। इसका मतलब है परिवार को लेके कहीं ना कहीं थोड़ी सी चिंता है, चाहे किसी भी रूप में हो, या हल्की सी पारिवारिक समस्याओं का जन्म हो सकता है, इस बात की ओर भी ये इशारा कर रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये एक नुकीला सा उठ रहा है। जब ये नुकीला सा थोड़ा सा उठता है ना, तो व्यक्ति को हल्का सा अपने पे ध्यान देने की जरूरत है। ये हल्के रूप में ईगो प्रॉब्लम को बढ़ाता है। व्यक्ति के अंदर ईगो प्रॉब्लम आने बैठ जाती है, या खाने पीने का जो हम कहें कि भोजन प्रिय बहुत ज़्यादा होता है। अच्छा भोजन व्यक्ति को जो है बहुत भाने लगता है और हर समय कुछ ना कुछ खाने की प्रवृत्ति को भी ये कई बार जन्म देता है। तो ये एकदम बैलेंस में होना इसका ठीक है, क्योंकि ये या उठा हुआ हो या बैठा हुआ हो तो कहीं ना कहीं साधारण अवस्था में इसको माना जाता है। और इस समय आपकी हथेली में कहीं ना कहीं ये साधारण अवस्था में बैठे हुए हैं और आपके अंदर भी थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन हंसमुख स्वभाव बहुत ज़्यादा बना रहेगा, दयालुता परोपकार की भावना ज़्यादा रहेगी, आर्थिक पक्ष ठीक ठाक रहेगा, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए, अपने कार्यों में विस्तार पाने की प्राप्ति के लिए बहुत ज़्यादा मन में झुकाव बना रहेगा। एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले होंगे। यहाँ पे अगर शनि देखें, यहाँ पे थोड़ा सा ये उठने बैठ गया है। जब ये उठने बैठ जाता है तो सुबह उठने में थोड़ा आलस्य को ये जन्म देता है, लेकिन जब व्यक्ति बिस्तर छोड़ देता है तो आलस्य स्वतः ही भाग जाता है। कई बार ये संकेत करता है कि बेवजह की चिंताएँ व्यक्ति के जीवन में दस्तक दे गई है, या कुछ ऐसी वजह ये पैदा करता है जिससे जो है थोड़ा तनाव की स्थिति बनी रहे, उलझन की स्थिति बनी रहे।
इस प्रकार की चीज़ें भी ये देता है। और थोड़ा जो कार्य होते हैं व्यक्ति के, उन कार्यों में विलंब होना, बनते बनते कार्यों में थोड़ी सी अड़चन आना, इस चीज़ को भी ये दिखाता है। यहाँ पे अगर सूर्य देखें, सूर्य यहाँ पे उठा हुआ है तो छोटा काम भी करेंगे तो व्यक्ति यश चाहता है उसमें कि यश मिले मुझे अपने छोटे से छोटे कार्य में भी, उसका कुछ ना कुछ फायदा हो। यहाँ पे ये गड्ढानुमा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इसको ठीक करना है। बहुत ज़्यादा नहीं है, अभी प्रारंभिक दौर में है और ये उभर रहा है। तो जितनी जल्दी हो सके सुबह के समय अगर आप सूर्य क्रिया करें तो आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा। अगर ये धंसता चला जाए तो इसका मतलब है जो प्रयास आप कर रहे हैं वो प्रयास सफल होने को नहीं है। जो मेहनत आप करते हैं, जो परिश्रम आप करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय मिलना चाहिए, पूरा क्रेडिट मिलना चाहिए, उसमें दिक्कत आ सकती है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, कहीं ना कहीं पूरा चीज उभर करके निखर करके वो नहीं आती है। नौकरी कर रहा हो व्यक्ति को वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को पूरी तरह से खपा लिया हो। अगर व्यक्ति व्यापार कर रहा हो, वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पाता है जो वास्तव में मिलना चाहिए, जिसका व्यक्ति हकदार है। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। और क्या करना चाहिए इसके लिए? सूर्य क्रिया सबसे सरल क्रिया है, लेकिन इसमें अनुशासन का ध्यान देना होता है। सबसे सरल क्रिया है। ज्योतिष में सभी क्रियाओं से सबसे कम समय वाली और सबसे बेहतरीन फल देने वाली और सबसे सरल क्रिया है सूर्य क्रिया। सूर्य क्रिया कब करनी पड़ती है? सूर्य क्रिया करनी पड़ती है जब आपके शारीरिक चक्कर सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में ना हो, तब सूर्य क्रिया करनी पड़ती है। और यही क्रिया मैं आपको दूँगा। बुध पे देखें, खड़ी लाइनें यहाँ पे साफ दिखाई दे रहे हैं। व्यापार के गुण आपके अंदर नेचुरल तरीके से है, सेल्स एंड मार्केटिंग के गुण कहीं ना कहीं डेवलप हो रहे हैं और आने वाले समय में अच्छे खासे रूप में डेवलप होंगे। कहीं ना कहीं सेवा भाव आपके अंदर नेचुरल तरीके से प्राकृतिक गुण हैं ये आपके। और एक से ज़्यादा भाषाओं को जानने की क्वालिटी भी आपके अंदर है और व्यापार के गुण भी बहुत सुंदर है। वाणी की शक्ति भी बहुत अच्छी रहने वाली है आने वाले समय में। अपनी बात को किस प्रकार से रखना है, किसके सामने कौन सी बात रखनी है, कब रखनी है, अपने को पूरी तरह से व्यक्त कैसे करना है, मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में किस प्रकार से माहिर होना है, सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है, ये गुण आपके अंदर बहुत तीव्रता से आ रहे हैं और भविष्य में योजना बनाकर कार्य करेंगे। उच्च मंगल और निम्न मंगल देखें, दोनों बहुत अच्छे हैं। पराक्रम आपके अंदर अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति में है। एनर्जेटिक स्वभाव भी आपके अंदर है, लेकिन ये ज्यादा उभर रहा है तो क्षण भंगुर वाला गुस्सा ये आ सकता है। मैंने किसी ने कह दिया और कहते तुरंत गुस्सा आ गया और तुरंत बोल दिए और तुरंत ठंडे हो गए और फिर पछतावा हो गया, सॉरी बोलते फिर कि अरे यार ये नहीं बोलना चाहिए था। फिर कुछ देर बाद फिर वही चीज, क्योंकि मंगल क्या है, पराक्रम को बहुत ज्यादा देता है, तो ये कहीं ना कहीं क्षण भंगुर वाला गुस्सा दिलाता है। तो इससे थोड़ा संभल के रखना चाहिए और सूर्य क्रिया के साथ इसका भी उपाय एक ही साथ हो जाता है। हाँ, अगर आपका चंद्रमा देखें, चंद्रमा बेहतरीन अवस्था में आता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं आने वाले समय में, बिल्कुल कुछ ही समय बाद मन बहुत ज्यादा मजबूत स्थिति में आएगा। कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। शरीर में किसी प्रकार की समस्या हो भी जाए तो भी मन आपका मजबूत रहेगा। और चंद्रमा जितना मजबूत, जितना खूबसूरत होता है, पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहता है। आपके शरीर का हार्मोनल सिस्टम जैसे जैसे चंद्रमा अच्छे गुण देता जाएगा, बढ़िया होता जाएगा। चंद्रमा जितना सुंदर, जितना पॉजिटिव स्थिति में आता जाएगा, क्रिएटिविटी बढ़ेगी, आप क्रिएटिव रहेंगे, छल कपट से दूर रहेंगे और जीवन काल के लिए बेहतरीन और सुंदर योजनाएँ बनाते फिरेंगे। ये आपका जो है चंद्रमा कह रहा है, ये आपका शुक्र का भाग है। ये जाना जाता है कला के लिए, सौंदर्य के लिए, सुंदरता के लिए, एक सुखद जीवन के लिए। जब ये पुष्ट होता है तो इन चीजों को दिखाता है। यहाँ पे शुक्र सुंदर रूप से उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में भी है, आप तेजस्वी होंगे। आपकी जो पर्सनैलिटी है, आपका व्यक्तित्व है, वो भी सुंदर होगा। जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो आपके अंदर शुक्र के कारण विद्यमान है। जो हर परिस्थिति को आप झेलने की क्षमता रखते हैं, वो इसी शुक्र के कारण है। जो आप अपने व्यक्तित्व पे ध्यान देते हैं ना, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, ये भी इसी शुक्र के कारण है।
भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण, ये भी इसी शुक्र के कारण है। लेकिन यहाँ पे देखिए ये भी नुकीला होता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पे अगर देखें छोटी-छोटी रेखाएं उभर रही हैं। जब इस प्रकार की चीजें होती हैं ये आपके वर्तमान को बताता है कि कहीं ना कहीं किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और इतना डीपली सोच रहे हैं कि उसमें थोड़ा सा चिंता का भाव उभरता हुआ दिखाई दे रहा है, हल्का मानसिक परेशानी दिखाई दे रही है। और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी आपकी दृष्टि से देखें तो संपूर्णता हासिल नहीं हुई, कहीं ना कहीं आपकी दृष्टि से कुछ चीज़ों का अभाव दिखाई दे रहा है। ये चीज़ आपका शुक्र बता रहा है। कुल मिला के बात करें तो मैं कुछ क्रियाएं और रात्रि का जो पूजा है वो जरूर दूंगा। करियर और धन की रेखा को एकदम स्पष्ट अगर कर लिया आपने तो जहां करियर में स्थायित्व आएगा वहीं धन के मामले में आप सौभाग्यशाली होंगे। आप और चीज करें न करें, लेकिन रात्रि के समय का एक उपाय बस कर दीजिएगा, जीवन निखर करके आपके सामने आ जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।